हेलो, नमस्कार सातियों, मैं हर्बिर सिंग, आप सभी का आपके अपने स्टेडी चैनल, स्टेडी 24 ओफिसियल में दिल से स्वागत करता हूँ अगर आप इस चैनल पर नए हैं, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीजे जैनुएन मिलेंगी और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं, तो ये चैनल आपके लिए काफी इंपोटेंट रहने वाला है तो सातियों, एक इंपोटेंट खबर मैं आपको बताने वाला हूँ और इस वीडियो में मैं आज आपको काफी इंपोटेंट खबरें वो बताने वाला हूँ तो सबसे पहले, जैसा आप जानते हैं कि DSSB में mostly आप देख पा रहें कि काफी रिजल्ट आ चुके हैं लेकिन इसके बावजूद भी काफी रिजल्ट बचे हुए हैं जैसा कि आपको पता होगा कि DSSB ने टाइम लिया था कि February तक जो यह रिजल्ट का काम है वो पूरा कर देंगे लेकिन अभी भी काफी रिजल्ट बचे हुए हैं तो इसको देखते हुए जैसा कि court ने जवाब मागा था DSSB से तो अभी जो DSSB ने जवाब दिया है court को तो उसमें DSSB ने कहा है कि हमारे पास काफी काम है जैसा कि उन्होंने बताया पूरी डिटेल दी बहुत जादा उन्होंने काम बता दिया कि हमारे पास यह काम है यह काम है इस काम की वज़े से हमें और टाइम चाहिए साथियों आपको अभी बता दिता हूँ DSSB ने अभी अप्रेल तक का टाइम मांगा है और मैं उन साथियों को एक जवाब और दे देता हूँ जिनका अभी सेलेक्शन हो चुका है लेकिन अभी जोइनिंग होने में कितना टाइम लगेगा यह कोस्तन है सभी के माइन में अभी तो आप समझ सकते हैं मार्च लास्ट तक मार्च लास्ट तक आप मानके चलें जो MCD PRT है उसका फाइनल रिजल्ट आएगा और इसके बाद अगर बात करें जोइनिंग कब तक हो सकती है अभी तो आपको पता है कि DSSB के काफी रिजल्ट अभी बचे हुए है इवन आपको पता है कि जो DOE का रिजल्ट है वो भी बचा हुए तो बात करें अगर फाइनल रिजल्ट की सौरी फाइनल जो जोइनिंग होनी वो कब तक हो सकती है तो साथियो फाइनल जॉइनिंग आप मान के चले जून जुलाई कम से कम जून जुलाई तक का टाइम आपका लग जाएगा तो इस हिसाब से जैसा कि मैंने पहले आपको बताया होगा कि जो DSSBA बहुत धीरे काम कर रहे और अभी जो काम करने के उनकी स्पीड है बहुत कम है इससे कही न कहीं वो कंडिडेट्स हैं जिन्होंने मेहनत करी है एक वेटिंग में बैठे हुए है तो यह पता नहीं कि क्या माइन में चल रहा हूँ लोगों के उनकी अपनी एक अलग सोच है लेकिन अगर एक्चुल में देखा जाए तो गौर्मिंट को डिएसस्वी के उपर थोड़ा ध्यान देना चाहिए उनके काम करने की स्पीड है वो क्या है अगर इंप्लोईज की कमी है वहाँ पर तो इंप्लोईज और दिये जाने चाहिए है तो साथियों यह अभी अपडेट है आप लोगों के लिए तो उम्मिद यही है कि आपका काम अगर जून जुलाई तक भी हो जाए तो बहुत बड़ी बात है क्योंकि इलेक्शन भी आ रहे है और इलेक्शन की वज़े से काम बहुत डिले हो जाएगा लोगों का ध्यान भी भटकेगा जैसा कि अभी लोग एक्टिव हैं जा पारे है बाद में क्या होगा कि थोड़ा उसमें मतलब disturbance होगा लोग महाँ पे इतना आजा नहीं पाएंगे तो उम्मिद यही कि चीजे आपके साथ जल्दी अच्छी हो जाएं और new vacancies के लिए जैसा कि आपको बताया कि जल्दी कोई step लिया जाएगा तो आप सभी जुड़के रहे और आप सभी अपना सहयोग दें और जो भी लोग अपने तरीके से अलग कुछ कर रहे हैं करते रहें और अभी एक step और लिया जाएगा जिसके बारे में मैं आपको एक दो दिन में बता दूँगा सबसे पहले उसके लिए voting होगी वोटिंग होने के बाद जो आप लोगों का decision होगा उसके according आगे कोई step लिया जाएगा तो सातियों ये थी update वीडियो अच्छी लगे तो like जरूर करें क्योंकि like से क्या होता है दिल खुस हो जाता है कि आप लोग like कर रहे हैं तो सातियों goodbye take care thank you जैहिंद वन देमा